हेलो दोस्तों, Manojpilpiya चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम हमारे भाई बहनों के लिए बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक, अभी जो कोरोना चल रहा है उसके कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आ रहे हैं और इनमें से HSSC के एग्ज़ाम्स में जो है एक या दो क्वेश्चन जो है देखने को मिल सकता है। और ये जो क्वेश्चन है दोस्तों अभी कॉमन क्वेश्चन है, इनके आंकड़े जो है आंकड़े हमें लेकर नहीं आ रहे हैं क्योंकि वो अभी चेंज हो सकते हैं, लेकिन जो कॉमन क्वेश्चंस हैं वो लेकर आए हैं और बहुत ही इम्पोर्टेंट है और आपका इनको पता होना चाहिए। दोस्तों हमने इसके लिए एक PDF भी क्रिएट की है और जो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को अंत तक देखें क्योंकि क्वेश्चन से रिलेटेड जो हम दूसरी बातें होती हैं वो बताते रहें और मैं चाहता हूं कि आप उससे वंचित ना रहें, आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करना ताकि हम हमारे भाई बहनों के लिए अच्छे से अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कर सकें। तो दोस्तों हम बात करते हैं कोरोना वायरस की महत्वपूर्ण प्रश्न है। दोस्तों पहले क्वेश्चंस, दोस्तों कोरोना वायरस को महामारी घोषित करने वाला पहले राज्य कौन सा बना? दोस्तों ये था अपना हरियाणा राज्य। कोरोना वायरस को सबसे पहले महामारी जो घोषित की थी वो अपने हरियाणा राज्य ने की थी दोस्तों। नेक्स्ट है, कोरोना वायरस की शुरुआत चीन के वुहान से शुरू हुई, ये चीन के किस प्रांत में स्थित है? दोस्तों ये हुबेई प्रांत में स्थित है। दोस्तों नेक्स्ट है, कोविड-19 मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो दोस्तों ये फेफड़ों को प्रभावित करता है, यानी कि अपना श्वसन तंत्र पर अटैक करता है, जिसकी वजह से हम सांस लेने में प्रॉब्लम होती है दोस्तों। नेक्स्ट है, कोरोना वायरस के बारे में जागरूक करने के लिए फेसबुक ने भारत में कौन सा फीचर लॉन्च किया? दोस्तों ये था कोरोना वायरस इंफॉर्मेशन सेंटर। दोस्तों वहीं बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, सोशल ऐप इंस्टाग्राम ने अपने यूजर्स को कोरोना वायरस के बारे में जागरूक करने के लिए कौन सा फीचर लॉन्च किया? तो दोस्तों इंस्टाग्राम ने ये किया था इंस्टाग्राम फीड के नाम से दोस्तों। नेक्स्ट है, कोरोना वायरस के बारे में जागरूक करने के लिए गूगल ने कौन सा नया वेबसाइट जो है शुरू की? तो दोस्तों ये थी google.com जो है /COVID-19। तो दोस्तों ये जो है गूगल ने तैयार की थी दोस्तों जागरूक करने के लिए। नेक्स्ट है, कोरोना वायरस के बारे में जागरूक करने के लिए व्हाट्सएप ने भारत में कौन सा फीचर लॉन्च किया? दोस्तों ये था व्हाट्सएप चैटबॉट के नाम से था दोस्तों।
नेक्स्ट है, सूक्ष्मदर्शी यानी कि माइक्रोस्कोप द्वारा देखने पर कोरोना वायरस की संरचना किसके समान दिखाई देती है? दोस्तों ये एक क्राउन की शेप में दिखती है, जैसे कि जिसके चारों तरफ कीड़े कीड़े से जो एक तरह से होते हैं दोस्तों, जैसे अपने गामा में कह देना सूल टाइप सी, सूल सी हुआ दोस्तों, एक क्राउन टाइप का होता है दोस्तों। नेक्स्ट है, इस वायरस का नाम कोरोना वायरस कैसे पड़ा? दोस्तों इसका जो शेप है वो क्राउन जैसा है, इस वजह से इसका जो नाम है कोरोना वायरस पड़ा। नेक्स्ट है, कोरोना वायरस किस बीमारी से संबंधित है? दोस्तों ये दो से था, एक सार्स और एक मार्स। दोस्तों सार्स की जो फुल फॉर्म है वो है सर्वर एक्यूट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम, वहीं मार्स की स्पेलिंग है दोस्तों मिडल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम। ये आपको पता होना चाहिए, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। वहीं कोरोना वायरस के मुख्य लक्षण क्या होते हैं दोस्तों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। कोरोना वायरस के जो मुख्य लक्षण है दोस्तों, बुखार, खांसी, जुकाम, सांस लेने में तकलीफ होना, ये कोरोना वायरस के जो है लक्षण है दोस्तों। नेक्स्ट है, कोरोना वायरस के किस दिन देश में जनता कर्फ्यू लगाया गया था? दोस्तों ये 22 मार्च 2020 को जो है अपने भारत में कर्फ्यू लगा था। नेक्स्ट है, कोविड-19 को किसने महामारी घोषित किया? दोस्तों ये WHO ने, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इनको महामारी घोषित किया था दोस्तों। नेक्स्ट है, कोरोना वायरस 2019 का पहला केस कहाँ सामने आया? दोस्तों ये चीन में वुहान के हुआनान में आया था। दोस्तों ये अभी पूछ रहे हैं कि कोरोना वायरस 2019 का पहला केस यानी कि वर्ल्ड वाइड पहला केस जो है चीन के वुहान में हुआनान में आया था। वहीं अगर भारत के पूछें तो वो केरला में आया था। नेक्स्ट है, कोरोना वायरस के संक्रमण की वजह क्या मानी जा रही है? दोस्तों ये वुहान के हुआनान सी फूड मार्केट में मिलने वाले समुद्री जीवों, चमगादड़ और सांप के जो मीट होता है उसकी जो ये मेन वजह मानी जा रही है दोस्तों। नेक्स्ट है, कोरोना वायरस किस प्रकार का वायरस है? दोस्तों ये एक RNA virus है। दोस्तों ये कुछ जो मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस थे कोरोना वायरस से रिलेटेड, जो बदलेंगे नहीं, और इनमें से आने वाले एग्जाम्स में हमें कुछ क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों thank you so much video देखने के लिए।